अमेठी की मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, मैं राहुल गांधी जी की बहन प्रियंका बोल रही हूँ। छह तारीख को यहाँ चुनाव है। राहुल जी आपके उम्मीदवार हैं। आप तो जानते ही हैं कि राहुल जी ने आपके लिए दिन रात काम किया है और क्षेत्र का विकास किया है। आपने हमेशा हमें अपने परिवार की तरह प्यार और आशीर्वाद दिया। उसी तरह हमारे परिवार के एक एक सदस्य के दिल में आपकी चिंता हमेशा रहती है। पिछले पाँच साल से दिल्ली और लखनऊ में भाजपा की सरकार रही है। अगर ये चाहते तो यहाँ बहुत काम हो सकते थे, मगर भाजपा ने बार बार आपके स्वाभिमान और सम्मान को ठेस पहुँचाने का काम किया है। राहुल जी ने जिन जिन कामों को शुरू किया था, पिछले पाँच साल में भाजपा सरकार ने उन सारे कार्यों को रुकवाने की कोशिश की। यही उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। चुनाव में झूठ बोलना और दुष्प्रचार करना यही उनका एकमात्र काम है। अपने अहंकार में ये सोचते हैं कि पैसे बांटकर, दबाव बनाकर ये अमेठी की जनता को झुका देंगे, क्योंकि ये नहीं समझते कि आप कितने जागरूक और कितने स्वाभिमानी हैं। आप में बहुत विवेक है। हमारे लिए ये गौरव की बात है कि आपने हमें इतना प्रेम और अपनापन दिया। हमारे आपके प्रेम के इस रिश्ते को पैसे और धमकी से कभी नहीं तोड़ा जा सकता। मेरे परिवार के सदस्यों ने अमेठी की मिट्टी को अपनी जान से ज़्यादा प्यार किया है और हमेशा आपके भले के लिए सोचा है। हमारे लिए राजनीति एक व्यापार नहीं है, सत्ता पाने का साधन नहीं है। हम आपकी सेवा के लिए सदा समर्पित रहेंगे। मैं आपसे आग्रह करती हूँ कि चुनाव के दिन आप मेरी बातों को मन में रखकर पूरी ज़िम्मेदारी से अपना वोट राहुल जी को देकर उन्हें भारी मतों से विजयी बनाएँ और अपने क्षेत्र का विकास बरकरार रखें। धन्यवाद। जय हिंद। और प्यारे भाइयों, मैं राहुल गांधी जी की बहन प्रियंका बोल रही हूँ। छह तारीख को यहाँ चुनाव है। राहुल जी आपके उम्मीदवार हैं। आप तो जानते ही हैं कि राहुल जी ने आपके लिए दिन रात काम किया है और क्षेत्र का विकास किया है। आपने हमेशा हमें अपने परिवार की तरह प्यार और आशीर्वाद दिया। उसी तरह हमारे परिवार के एक एक सदस्य के दिल में आपकी चिंता हमेशा रहती है। पिछले पाँच साल से दिल्ली और लखनऊ में भाजपा की सरकार रही है। अगर ये चाहते तो यहाँ बहुत काम हो सकते थे, मगर भाजपा ने बार बार आपके स्वाभिमान और सम्मान को ठेस पहुँचाने का काम किया है।
राहुल जी ने जिन जिन कामों को शुरू किया था, पिछले पाँच साल में भाजपा सरकार ने उन सारे कार्यों को रुकवाने की कोशिश की। यही उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। चुनाव में झूठ बोलना और दुष्प्रचार करना यही उनका एकमात्र काम है। अपने अहंकार में ये सोचते हैं कि पैसे बांटकर, दबाव बनाकर ये अमेठी की जनता को झुका देंगे, क्योंकि ये नहीं समझते कि आप कितने जागरूक और कितने स्वाभिमानी हैं। आप में बहुत विवेक है। हमारे लिए ये गौरव की बात है कि आपने हमें इतना प्रेम और अपनापन दिया। हमारे आपके प्रेम के इस रिश्ते को पैसे और धमकी से कभी नहीं तोड़ा जा सकता। मेरे परिवार के सदस्यों ने अमेठी की मिट्टी को अपनी जान से ज़्यादा प्यार किया है और हमेशा आपके भले के लिए सोचा है। हमारे लिए राजनीति एक व्यापार नहीं है, सत्ता पाने का साधन नहीं है। हम आपकी सेवा के लिए सदा समर्पित रहेंगे। मैं आपसे आग्रह करती हूँ कि चुनाव के दिन आप मेरी बातों को मन में रखकर पूरी ज़िम्मेदारी से अपना वोट राहुल जी को देकर उन्हें भारी मतों से विजयी बनाएँ और अपने क्षेत्र का विकास बरकरार रखें। धन्यवाद। जय हिंद।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे Hindustan Ki Aawaz यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।